C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-7, Tribhujon ki Sarwangsamta, पृष्ठ एक सौ उनचास, प्रश्नावली सात दशमलव एक। एक, निम्न कथनों को पूरा कीजिए। ए, दो Rekhakhand सर्वांग सम होते हैं यदि डैश। बी, दो सर्वांग सम कोणों में से एक की माप सत्तर डिग्री है, दूसरे कोण की माप डैश है। सी, जब हम कोण ए बराबर कोण बी लिखते हैं, हमारा वास्तव में अर्थ होता है डैश। दो, वास्तविक जीवन से संबंधित सर्वांग सम आकारों के कोई दो उदाहरण दीजिए। तीन, यदि सुमेलन एबीसी का सुमेलन एफईडी के अंतर्गत Tribhuj एबीसी सर्वांग सम है Tribhuj एफईडी के, तो त्रिभुजों के सभी संगत सर्वांग सम भागों को लिखिए। चार, यदि Tribhuj डीईएफ Tribhuj बीसीए के सर्वांग सम हो तो Tribhuj बीसीए के उन भागों को लिखिए जो निम्न के संगत हों। एक, कोण ई, दो, Rekhakhand ईएफ, तीन, कोण एफ, चार, Rekhakhand डीएफ। पृष्ठ एक सौ पचास। सात दशमलव छह, Tribhujon ki Sarwangsamta के लिए प्रतिबंध। हम अपने दैनिक जीवन में त्रिभुजाकार संरचनाओं और नमूनों का प्रायः प्रयोग करते हैं। अतः यह ज्ञात करना लाभकारी होगा कि दो त्रिभुजाकार आकृतियां कब सर्वांग सम होंगी। यदि आपकी नोटबुक में दो Tribhuj बने हैं और आप प्रमाणित करना चाहते हैं कि क्या वे सर्वांग सम हैं, तब आप हर बार उनमें से एक को काट कर दूसरे पर रखने यानी आरोपण वाली विधि का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। इसके बदले यदि हम सर्वांग समता को सटीक मापों द्वारा निश्चित कर सकें तो यह अधिक उपयोगी होगा। चलिए ऐसा करने का प्रयत्न करें। एक खेल। अप्पू और टिप्पू एक खेल खेलते हैं। अप्पू ने एक Tribhuj एबीसी आकृति सात दशमलव आठ बनाया। उसने प्रत्येक भुजा की लंबाई और इसके प्रत्येक कोण की माप को ध्यान में रख लिया।
टिप्पू ने यह सब ध्यान से नहीं देखा। अप्पू टिप्पू को चुनौती देता है कि क्या वह कुछ दी सूचनाओं के आधार पर उसके Tribhuj ABC की प्रतिलिपि बना सकता है। अप्पू द्वारा दी गई सूचनाओं का प्रयोग करके टिप्पू Tribhuj ABC के सर्वांग सम एक Tribhuj बनाने का प्रयास करता है। खेल आरंभ होता है। सावधानी से उनके वार्तालाप और उनके खेल का अवलोकन कीजिए। आकृति सात दशमलव आठ। यहाँ Tribhuj ABC दिया गया है जिसमें AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और AC बराबर तीन दशमलव चार सेंटीमीटर है। कोण ए बराबर उनासी डिग्री, कोण बी बराबर छत्तीस डिग्री और कोण सी बराबर पैंसठ डिग्री है। SSS Khel. अप्पू, Tribhuj ABC की एक भुजा पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। टिप्पू, इस सूचना से मैं अनेक त्रिभुजों को बना सकता हूँ। आकृति सात दशमलव नौ। लेकिन यह आवश्यक नहीं कि वे Tribhuj ABC की प्रतिलिपि हों। मैं जो Tribhuj बनाता हूँ वह Tribhuj अधिक कोण यानी ऑब्ट्यूस एंगल्ड या समकोण यानी राइट एंगल्ड या न्यून कोण यानी अक्यूट एंगल्ड हो सकता है। यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए गए हैं। आकृति सात दशमलव नौ में तीन Tribhuj हैं। पहला अधिक कोण वाला, दूसरा समकोण वाला और तीसरा न्यून कोण वाला। यहाँ प्रत्येक Tribhuj की भुजा पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। मैंने अन्य भुजाओं के लिए स्वेच्छा से लंबाइयों का प्रयोग किया। इससे मुझे पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबाई के आधार वाले कई Tribhuj मिलते हैं। अतः दी गई केवल एक ही भुजा की लंबाई से Tribhuj ABC की प्रतिलिपि बनाना मेरे लिए संभव नहीं। अप्पू, अच्छा, मैं तुम्हें एक और भुजा की लंबाई दूँगा। त्रिकोण ABC की दो भुजाओं की लंबाइयाँ पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और तीन दशमलव चार सेंटीमीटर हैं। टिप्पू, यह सूचना भी Tribhuj बनाने के लिए पर्याप्त नहीं है। मैं इस दी गई सूचना से बहुत से Tribhuj बना सकता हूँ जो Tribhuj ABC की प्रतिलिपि नहीं होंगे।
पृष्ठ एक सौ इक्यावन। यहाँ पर कुछ Tribhuj दिए गए हैं जो मेरी बात का समर्थन करते हैं। आकृति सात दशमलव एक शून्य। यहाँ तीन Tribhuj दिए गए हैं जिसमें प्रत्येक की भुजा पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और तीन दशमलव चार सेंटीमीटर है। आपके Tribhuj जैसी प्रतिलिपि कोई भी नहीं बना सकता यदि केवल दो भुजाओं की लंबाइयां दी गई हों। अप्पू, ठीक है, मैं तुम्हें Tribhuj की तीनों भुजाओं की माप देता हूं। Tribhuj ABC में मेरे पास AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और AC बराबर तीन दशमलव चार सेंटीमीटर है। टिप्पू, मैं सोचता हूं कि Tribhuj बनाना अब संभव होना चाहिए। मैं अब कोशिश करता हूं। सबसे पहले मैं एक खाका यानी कच्ची आकृति बनाता हूं जिससे मैं आसानी से लंबाइयां याद रख सकूं। मैं पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर BC खींचता हूं। बी को केंद्र लेकर मैं पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक चाप खींचता हूं। बिंदु ए इस चाप पर कहीं स्थित होना चाहिए। सी को केंद्र लेकर तीन दशमलव चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक चाप खींचता हूं। बिंदु ए इस चाप पर भी होना चाहिए, अर्थात ए बिंदु खींची गई दोनों चापों पर स्थित है, अर्थात ए दोनों चापों का प्रतिच्छेदी बिंदु है। मैं अब बिंदुओं ए, बी और सी की स्थिति जानता हूं। आहा, मैं इन्हें मिलाकर Tribhuj ABC प्राप्त कर सकता हूं। आकृति सात दशमलव एक एक। आकृति सात दशमलव एक एक। यहाँ एक Tribhuj ABC दिया गया है जिसमें AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और AC बराबर तीन दशमलव चार सेंटीमीटर है। अप्पू, बहुत अच्छा। अतः एक दिए हुए Tribhuj ABC की प्रतिलिपि बनाने के लिए, अर्थात Tribhuj ABC के सर्वांग सम, हमें तीनों भुजाओं की लंबाइयों की आवश्यकता होती है। क्या हम इस स्थिति को भुजा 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 यानी साइड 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 प्रतिबंध कह सकेंगे? टिप्पू, क्यों न हम इसे संक्षेप में एस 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 प्रतिबंध कहें? एस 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 Sarwangsamta प्रतिबंध। यदि दिए गए सुमेलन के अंतर्गत एक Tribhuj की तीनों भुजाएं क्रमशः किसी दूसरे Tribhuj की संगत भुजाओं के बराबर हों तो दोनों Tribhuj सर्वांग सम होते हैं।
उदाहरण दो, Tribhuj ABC और PQR में AB बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर सात दशमलव एक सेंटीमीटर, AC बराबर पाँच सेंटीमीटर, PQ बराबर सात दशमलव एक सेंटीमीटर, QR बराबर पाँच सेंटीमीटर और PR बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। आकृति सात दशमलव एक दो। जांचिए कि क्या दोनों Tribhuj सर्वांगसम हैं या नहीं। यदि हाँ, तो सुमेलन संबंध को सांकेतिक रूप में लिखिए। हल आकृति सात दशमलव एक दो। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं जिसमें Tribhuj ABC के माप हैं AB बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर सात दशमलव एक सेंटीमीटर और AC बराबर पाँच सेंटीमीटर और Tribhuj PQR के माप हैं PQ बराबर सात दशमलव एक सेंटीमीटर, QR बराबर पाँच सेंटीमीटर और PR बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। यहाँ AB बराबर RP बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर PQ बराबर सात दशमलव एक सेंटीमीटर, AC बराबर QR बराबर पाँच सेंटीमीटर है। पृष्ठ एक सौ बावन। यह दर्शाता है कि पहले Tribhuj की तीनों भुजाएं दूसरे Tribhuj की तीनों भुजाओं के बराबर हैं। अतः SSS Sarwangsamta प्रतिबंध के अंतर्गत दोनों Tribhuj सर्वांगसम हैं। ऊपर दी गई तीनों समानता वाले संबंधों से यह आसानी से देखा जा सकता है कि A का सुमेलन है R से, B का सुमेलन है P से और C का सुमेलन है Q से। अतः Tribhuj ABC Tribhuj RPQ के सर्वांगसम है। महत्वपूर्ण जानकारी। सर्वांगसम त्रिभुजों के नामों में अक्षरों का क्रम संगत संबंधों को दर्शाता है। इस प्रकार जब आप Tribhuj ABC Tribhuj RPQ के सर्वांगसम लिखते हैं, आपको ज्ञात हो जाता है कि A R पर, B P पर, C Q पर, AB RP की दिशा में, BC PQ की दिशा में तथा AC RQ की दिशा में है।
उदाहरण तीन। आकृति सात दशमलव एक तीन में AD बराबर CD और AB बराबर CB है। एक, Tribhuj ABD और Tribhuj CBD में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। दो, क्या Tribhuj ABD Tribhuj CBD के सर्वांगसम है? क्यों या क्यों नहीं? तीन, क्या BD कोण ABC को समद्विभाजित करता है? कारण बताइए। आकृति सात दशमलव एक तीन। यहाँ दो Tribhuj Tribhuj ABD और Tribhuj BCD को मिलाकर एक पतंग के आकार की आकृति प्राप्त हुई है। हल। एक, Tribhuj ABD और Tribhuj CBD में बराबर भागों के तीन युग्म निम्नलिखित हैं। AB बराबर CB दिया गया है, AD बराबर CD दिया गया है और BD बराबर BD, दोनों में उभयनिष्ठ। दो, ऊपर दिए गए एक से Tribhuj ABD Tribhuj CBD के सर्वांगसम है। SSS Sarwangsamta प्रतिबंध। तीन, कोण ABD बराबर कोण CBD सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग, अतः BD कोण ABC को समद्विभाजित करता है। प्रयास कीजिए। एक, आकृति सात दशमलव एक चार में त्रिभुजों की भुजाओं की लंबाइयां दर्शाई गई हैं। SSS Sarwangsamta प्रतिबंध का प्रयोग करके बताइए कि कौन-कौन से Tribhuj युग्म सर्वांगसम हैं। Sarwangsamta की स्थिति में उत्तर को सांकेतिक रूप में लिखिए। यहाँ एक से चार तक के भागों में चार Tribhuj युग्म दिए गए हैं। आकृति सात दशमलव एक चार एक, यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj PQR। Tribhuj ABC के माप हैं AB बराबर एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और AC बराबर दो दशमलव दो सेंटीमीटर। Tribhuj PQR के माप हैं PQ बराबर एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर, QR बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और PR बराबर दो दशमलव दो सेंटीमीटर।
दो। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj DEF और Tribhuj LMN। Tribhuj DEF के माप हैं DE बराबर तीन दशमलव दो सेंटीमीटर, EF बराबर तीन सेंटीमीटर और DF बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। Tribhuj LMN के माप हैं LM बराबर तीन सेंटीमीटर, MN बराबर तीन दशमलव दो सेंटीमीटर और LN बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। पृष्ठ एक सौ तिरपन। तीन। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj PQR। Tribhuj ABC के माप हैं AB बराबर दो सेंटीमीटर, BC बराबर चार सेंटीमीटर और AC बराबर पाँच सेंटीमीटर। Tribhuj PQR के माप हैं PQ बराबर चार सेंटीमीटर, QR बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और PR बराबर पाँच सेंटीमीटर। चार। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABD और Tribhuj ADC। Tribhuj ABD के माप हैं BD बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और AB बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। Tribhuj ACD के माप हैं DC बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और AC बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। दो। आकृति सात दशमलव एक पाँच में AB बराबर AC और D Rekhakhand BC का मध्य बिंदु है। एक। Tribhuj ADB और Tribhuj ADC में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। दो। क्या Tribhuj ADB Tribhuj ADC के सर्वांग सम है? कारण दीजिए। तीन। क्या कोण B कोण C के बराबर है? क्यों? आकृति सात दशमलव एक पाँच। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ADB और Tribhuj ADC। तीन। आकृति सात दशमलव एक छह में AC बराबर BD और AD बराबर BC है। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य है? एक। Tribhuj ABC Tribhuj ABD के सर्वांग सम है। दो। Tribhuj ABC Tribhuj BAD के सर्वांग सम है। आकृति सात दशमलव एक छह। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj DAB और Tribhuj CBA। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। ABC एक समद्विबाहु Tribhuj है जिसमें AB बराबर AC आकृति सात दशमलव एक सात है।
Tribhuj ABC की एक अक्स प्रतिलिपि लीजिए और इसे भी Tribhuj ABC का नाम दीजिए। एक, Tribhuj ABC और Tribhuj ACB में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। दो, क्या Tribhuj ABC Tribhuj ACB के सर्वांगसम है? क्यों अथवा क्यों नहीं? तीन, क्या कोण बी कोण सी के बराबर है? क्यों अथवा क्यों नहीं? आकृति सात दशमलव एक सात। यहाँ एक Tribhuj ABC दिया गया है जिसमें AB बराबर AC है। अप्पू और टिप्पू अब पिछले खेल में कुछ परिवर्तन करके पुनः खेलते हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।